आमानवी पार्टी के वरिष्टे नेताओ सांसर संजे सिंग को ईडी ने पिछले दिनों गिरफतार कर लिया उनकी गिरफतारी के विरोध में देश भर में 5 अक्टूबर को धर्णा प्रदशन किया जा इसी कड़ी में नाकपूर के समिधान चौक पर आमानवी पार्टी के पलदिकारियों कारे करताओं ने धर्णा प्रदशन कर केंदर सरकार के फैसले का विरोध किया सब्सक्राइब नाम लेते हैं और जिस्तर बुरी दुनिया को बाबा साफ अंबेट कर बारें बताते हैं सारी दुनिया मानती है लेकिन यहाँ भारत की बाबा साफ का नाम आगे नहीं आने देते बेरोजगारी खुक्मरी इन सब बातों को पुरी तर से नजर अंदाज करते हुए यहां कि वीडिया केवल और केवल बीजेपी के बुंडानगारी है और यह सारी दुनिया देख रही है कि इंडिया के अंदर में कितने कितने डीप में बेरोजगारी बढ़ चुकी है यहां अपर हमारे इतने सारे प्रॉब्ल्म है कि इन सारे प्रॉब्लम को दुणिया के सामने लाने के लिए जो जो नेता सामनी आ रहे हैगा कि की जो है को पुलिस हिरएं सब्सक्राइब Ahora यहां कि डर है कि आने हई एलेक्षिन दंदर में प्हुत ब्लूसर्य हने माला है इसने च कि जितने भी बड़े में नेता लोग है इने जेल का रस्ता दिखाया जा रहा है लोग नेता को एक जननेता को जिस तरह से गिरफ्तार किया जाता है इसका बहुत अच्छा उदारन यह बातपाईयों के इस बात की चिंता नहीं है अभी-अभी कल के आज की पेपर में है कि ना सरकार सरकारी अस्पतालों में दवाईयां देने के लिए विफल रही वहां पे जिवन आवश्यक दवाईयों की कमिया है जिस कमियों के कारण कई लोगों की जाने गई इस और सरकार का ध्यान भी है